असलाम आलेकुम देयर स्टूडन नाइन क्लास मैथिमेटिक्स उनुट 16 तेरम 16.1.2 स्टेटमेंट इस तेरम की जो है परलेलो ग्राम्स अन इक्वल बैसेज और इक्वल अल्टिचूड और इक्वल इन एरिया अगर आपके पास परलेलो ग्राम्स है जो कि एक्वल बैसेज पे हो यानि जिनके बैसेज या तो सेम हो या एक्वल हो अल्टिचूड और इक्वल इन एरिया और जिनके अल्टिचूड भी बराबर हो तो पिर उनके एरिया जो है वो बराबर होंगे दोबारा मैं बताओं कि ऐसे parallelograms जिनके equal basis हो और जिनके altitudes जो है वो बराबर हो तो पिर वो area के लिहाज से बराबर होंगे यह हमने थाबित करना है तो यहां हमारे पास दो parallelograms हम लेंगे एक parallelogram जो है वो A, B, C, D है और दूसरा parallelogram E, F, G, H यानि E, F, G, H यह parallelogram है तो दोनों parallelogram है are on the equal basis BC and F, G पहले parallelogram A, B, C, D का यह जो बेस BC है और दूसरा parallelogram E, F, G, H यह इस parallelogram का जो बेस F, G है तो यह दोनों बराबर है यह बेस BC और बेस F, G जो है यह बराबर है अच्छा अब दो parallelogram है दोनों के basis बराबर है और having equal altitudes और यहाँ पे इनके altitudes भी बराबर होंगे यानि इन दोनों opposite sides और यानि AD और BC यह जो दो sides है parallelogram के इसके दर्मान अगर मैं कोई एक perpendicular draw करूं और इसी तरह F, G और E, H इन दोनों opposite side of parallelogram के दर्मान अगर मैं एक perpendicular line draw करूं तो यह दोनों perpendicular lines जो है यह बराबर होंगे यानि altitude या इनके जो perpendicular heights है यह बराबर है ठीक है तो यह तो given में है क्योंकि यहाँ पे आपको बता रहें कि parallelograms on equal basis अब equal basis एक B से है और एक F जी है and having the same or equal altitude और जिनके altitude यह यह perpendicular distance जो है यह बराबर है तो पिर क्या होगा are equal in area तो पिर यह area के लिए हासे बराबर होंगे यह area of this parallelogram that is A B C D and area of parallelogram E F G H यह बराबर होंगे so हमें क्या थाबित करना है to prove area of parallelogram A B C D is equal to area of parallelogram E F G H तो इन दोनों के areas बराबर होंगे यह हमने थाबित करना है construction करते है place the parallelograms A B C D and E F G H so that their equal bases B C and F G are in the straight line B C F G पहले parallelogram का यह जो base B C है और दूसरे parallelogram का जो base F G है इसको आप इस तरह place करें एक दूसरे के साथ कि जब मैं एक line draw करूँ तो वो इन दोनों parallelogram के bases से होके गुजरे यानि B C F G जो है यह एक straight line होगा तो चुकि B C F G एक straight line है तो admins की B C और F G जो है यह एक दूसरे के parallel है और यह एक ही straight line पे लाई करते है ठीक है अच्छा join B C and C H B E को join करे यानि B को E के साथ join करे और C को H के साथ join करे B को E के साथ और C को H के साथ join करे तो यह हमने construction की है प्रूफ की तरफ बढ़ते हैं left side पे आप statements लेके right side पे reasons लेके the given parallelograms A, B, C, D and E, F, G, H are between the same parallels यहाँ पे यह जो parallelogram A, B, C, D है और parallelogram E, F, G, H है यह same parallels के दरम्यान है same parallels से मुराद यह है के यहाँ पे यह जो B, C, F, G line segment है और यह जो A, D, E, H line segment है यह दोनो parallel है तो यह दोनो parallelograms same parallels के दरम्यान है ठीक है are between the same parallels hence A और यहाँ पे आप reasons मैं यह भी बता रहें के their altitudes are equal और यह given था हमें के दोनो parallelograms के altitude बराबर है तो it means के यह दोनो lines जो है line segment जो है यह parallel होंगे hence A, D, E, H is a straight line A, D, E, H is a straight line parallel to B, C जो के इस B, C के parallel है यह यह line इस line के parallel है यह line इस line segment B, C के parallel है ठीक है therefore मैं यह B, C is equal to मैं यह F, G लहादा B, C और F, G जो है यह तो given में है कि B, C is equal to F, G BC और F, G जो है क्योंके आपको बताया गया था कि दोनों parallelogram के जो basis है यह बराबर है तो BC base और F, G basis जो है यह बराबर है यह given में हमें दिया था अच्छा अब F, G जो है यहाँ पे क्योंके वो E, H के बराबर है क्यों? क्योंके parallelogram के जो opposite sides है वो बराबर होते है तो F, G और E, H बराबर होँगे Therefore, BE and CH are both equal and parallel यहां पे BE और CH जो है यह दोनों parallel भी है और बराबर भी है Hence, EBCH is a parallelogram तो इसे से तो यह बात भी थाबित होती है कि EBCH जो है यह भी हमारे पास एक parallelogram है ठीक है? और रिजन मैं बता दे कि a quadrilateral with two opposite sides congruent and parallel is a parallelogram यह आपके पास कोई a quadrilateral यहां पे जो quadrilateral है EBCH इस quadrilateral के opposite side यानि BE और CH यह parallel भी है और congruent भी है तो यह parallelogram होगा और इससे पहले हम यह बता चुके है कि BC और EH यह यह भी parallel भी है और congruent भी है लहादा BCHE यह हमारे पास एक parallelogram है Now area of parallelogram ABCD is equal to area of parallelogram EBCH ABCD parallelogram जो है ABCD इस parallelogram का area और area of parallelogram EBCH EBCH इस parallelogram का area बराबर है इन दोनों parallelogram का area क्यों बराबर है? क्योंकि दोनों parallelogram जो है वो same basis BC पे है ABCD parallelogram का भी बैस BC है और EBCH parallelogram का भी बैस BC है चुकि दोनों parallelogram के basis same है यानि BC है लहाजा दोनों और दोनों जो है इनके दरम्यान जो perpendicular distance है वो भी बराबर है तो it means कि ये दोनों parallelogram area के लिहाज से बराबर होंगे तो इसलिए area of parallelogram ABCD और area of parallelogram EBCH बराबर है इसको equation 1 का नाम दे और reason मैं आप बता दे कि being on the same basis BC and between the same parallel चुकि दोनों के basis BC same है और दोनों same parallels के दरम्यान है तो ये दोनों area के लिहाज से बराबर है इसको equation 1 का नाम दे अच्छा but area of parallelogram EBCH is equal to area of parallelogram EFGH अब जो area of parallelogram EBCH है इसका area और area of parallelogram EFGH इन दोनों parallelogram का area भी बराबर है parallelogram EBCH इसका area और EFGH इन दोनों parallelograms के areas बराबर है क्यों बराबर है क्योंकि अब ये दोनों parallelogram same base EH पे है यानि EH जो है ये बैस इस parallelogram EBCH के लिए भी है ये बैस और ये बैस EH जो है ये parallelogram EFGH के लिए भी है पिर दोनों के लिए same bases है दोनों parallelogram के लिए और दोनों के जो perpendicular heights है वो भी बराबर है तो लहाजा area of parallelogram EBCH और area of parallelogram EFGH जो है ये बराबर है तो इसको equation 2 का नाम दे और यहाँ पे आप बता दें कि being on the same parallel E, H अब दोनों जो है being on the same base E, H दोनों के base E, H जो है वो बराबर है, यानी same base पे है and between the same parallels और दोनों same parallels के दरम्यान है यानी A, D, E, H और B, C, F, G यह जो दो line segments है यह parallel है अच्छा, अब यहाँ आप ने equation 1 में यह प्रूव किया है area of parallelogram A, B, C, D area of parallelogram E, B, C, H बराबर है area of parallelogram A, B, C, D area of parallelogram E, B, C, H यह बराबर है equation 2 में पर आप ने यह थाबित किया है area of parallelogram E, B, C, H area of parallelogram E, F, G, H यह बराबर है तो यह parallelogram इस parallelogram के बराबर है और ये parallelogram इस parallelogram के बराबर है तो it means कि ये जो first और third parallelogram है ये भी बराबर होंगे यानि hence area of parallelogram A, B, C, D is equal to area of parallelogram E, F, G, H यानि A, B, C, D और E, F, G, H ये दोनों parallelogram भी area के लिए हास से बराबर होंगे क्योंकि one और two से हम ये थाबित कर चुके है one में first parallelogram second के बराबर है second equation में second parallelogram third के बराबर है तो first और third parallelogram जो है ये आपस में बराबर है और ये हमने थाबित करना था तो इसके साथ ये theorem complete होता है अगले वीडियो में नए topic के साथ पिर मिलेंगे मुझे अपने दूआओं में याद रखिए अल्ला हाफिज अपने दूआओं में याद रखिए अल्ला हाफिज